हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने घरों में दिवाली मना रहे होंगे। तो माता लक्ष्मी आपके घर में खूब सारी खुशियाँ लाए और आप खुश रहें और जीवन में आगे बढ़ते रहें। तो आज मैं उठ गई हूँ बहुत सवेरे, क्योंकि आज है दिवाली, तो बहुत सारा काम भी है और बहुत सारा जो घर के साफ़ सफाई डेकोरेशन वगैरह होते हैं वो सब बहुत सारे करने होते हैं, इसीलिए आज मैं जल्दी ज़रा उठ गई हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे हॉल में सोफ़ा का कवर लगाया और ये मेरा सोफ़ा का कवर कैसा लग रहा है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, जिसे मैंने ऑनलाइन ख़रीदा है। ये इस तरीके का इसका लुक है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको कैसा लगा। उसके बाद मैं आ गई हूँ रूम सबकी सफाई करने। पहले झाड़ू लगाऊंगी, पोछा लगाऊंगी, किचन में जितने भी क्लीनिंग की काम है वो करूँगी, सुबह का नाश्ता बनाना है, बहुत सारा काम है। तो चलिए करते हैं और आपको भी दिखाते हैं। आप एक जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो बहुत सारा काम होता है और बहुत सारा काम होता है तो बहुत सारे लोग भी होते हैं, तो काम भी बढ़ जाता है, तो इससे आसानी होती है। लेकिन आप जब अकेले रहते हैं तो आपको ही सारा कुछ करना पड़ता है, तो उसका मैनेजमेंट आपको ही करना पड़ता है। और उसके बाद यहाँ मेरे हस्बैंड थोड़ा सा डेकोरेशन में मेरी मदद कर रहे हैं, जिससे मुझे भी थोड़ा अच्छा लग रहा है कि इससे काम मेरा थोड़ा कम हो गया है। उसके बाद यहाँ पे मेरे जो मेरे देवर आए हुए हैं और ये मेरी किचन में थोड़ा हेल्प करा रहे हैं। उन्होंने कहा कि आप बाहर का काम जो क्लीनिंग वगैरह होती है वो करिए, डेकोरेशन वगैरह, और मैं आपको सुबह का नाश्ता बना देता हूँ। तो बताइए इससे अच्छा और क्या हो सकता है। और ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पे घर का डेकोरेशन किया है। रात को मैं आपका पूरा दिखाऊंगी कि मैंने इसे किस तरीके से डेकोरेट किया है। अभी थोड़ा बहुत ही आपको मैं दिखा देती हूँ। ये आप देख सकते हैं कैसा लग रहा है। उसके बाद मैं आ गई हूँ पढ़ने के लिए। मुझे थोड़ा सा समय मिला तो मैंने ल-, मुझे लगा क्यों ना इसको यूज़ किया जाए। तो एक घंटे का मुझे समय मिला और अभी बज रहे हैं एक, तो मैं आपको वही दिखा रही हूँ। उसके बाद मैं एक घंटे ही पढ़ूँगी, ज़्यादा तो नहीं पढ़ पाऊँगी क्योंकि आज समय बिल्कुल भी नहीं मिल रहा है। तो मैं सोची कि जो भी समय मिलता है उसमें मैं आज पढ़ लेती हूँ। तो मैं अभी पढ़ रही हूँ क्लास एट की एन सी ई आर टी की बुक। ये मेरा टारगेट है कि मुझे इसे कंप्लीट करना है, तो जितना भी समय मुझे मिल रहा है मैं पढ़ लूँगी। तो आज मुझे एक चैप्टर इसे पढ़ना है, धर्मनिरपेक्षता, वो मैं इसे कंप्लीट करूँगी। उसके बाद मैं फिर से काम में लग जाऊँगी। तो पहले मैं एक घंटा पढ़ लेती हूँ, उसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ। आपके जीवन में अगर किसी चीज़ को पाने का लक्ष्य हो, किसी चीज़ का गोल हो, तो आपके घर में कोई भी पर्व हो, त्यौहार हो, शादी ब्याह हो, किसी भी चीज़ में मन नहीं लगता है। आप उस जगह पे तो होंगे पर आपको उस चीज़ में मन नहीं लगेगा। हमेशा आपका ध्यान लगा रहेगा कि मेरा एग्ज़ाम है, मेरा रिजल्ट नहीं आया है। वही स्थिति मेरे साथ भी है। अभी हम लोग का टी आर ई थ्री का रिजल्ट नहीं आया है तो मुझे हमेशा टेंशन लगी रहती है। मैं इंजॉय तो करती हूँ बट पूरे मन से नहीं करती हूँ। हमेशा लगा रहता है कि कब रिजल्ट आएगा, फिर टी आर ई फोर आ जाएगा, हमें उसकी भी तैयारी करना है और इसी बीच festival भी आ जाते हैं, तो थोड़ी सी मुश्किलें तो आती है पर मैनेज तो हमें ही करना होता है। और इस चीज़ को मैनेज करते हुए अगर आप आगे निकल जाएंगे तो आप अपनी लाइफ में सक्सेस हो जाएंगे।
एक घंटे की पढ़ाई करने के बाद आ गई हूँ मैं नहा धो के किचन में रात का खाना बनाने के लिए। और यहाँ मेरे हस्बैंड मुझे कुछ कुछ बोल रहे हैं तो मैं उसी का उन्हें जवाब दे रही हूँ कि क्या बना रही हो और क्या बनाना है। तो मैं वही बता रही हूँ कि मैंने ये बनाया है। और ये देखिए मैंने यहाँ पे मिक्स मशरूम और पनीर की सब्ज़ी बनाई है, ग्रेवी वाली, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हुई है। और मैंने यहाँ पे वेजिटेबल काट के रखे हैं फ्राई राइस बनाने के लिए। और आटा को मैंने यहाँ पे मिला दिया है, कचौड़ी इससे बनाऊंगी और दूध गर्म कर रही हूँ जिससे मैं सेवई बनाऊंगी। और मैं यहाँ पे फ्राई राइस बना रही हूँ, तो मैं आपके साथ फ्राई राइस की रेसिपी शेयर करूँगी। तो कढ़ाई में मैंने यहाँ पे तेल और घी को डाल दिया है गर्म होने के लिए। उधर मैं दूध भी साथ में गर्म कर रही हूँ कि उससे मुझे सेवई बनाना है। उसके बाद जब इसमें तेल और घी अच्छे से गर्म हो जाएगा तो उसमें इसमें लौंग, इलायची, बारीक कटा हुआ लहसुन मैं यहाँ पे डाल दी हूँ, हरी मिर्च हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से थोड़ा सा मिक्स कर देंगे। सारे चीज़ हमें यहाँ पे हाई फ्लेम पे ही बनाना है। उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा काजू डाल दे रही हूँ। प्याज को बारीक काट के मैंने रखा था वो हम इसमें डाल देंगे। बारीक कटा हुआ बाजर, गाजर इसमें हम डाल देंगे। और उसके बाद इसमें यहाँ पे थोड़ा सा पनीर भी मैंने डाला है। सब चीज़ को डाल के अच्छे से इसे हम मिक्स कर देंगे। सारे चीज़ को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, हल्का सा सौते करना है। तो बस इसे एक से दो मिनट के लिए हमें फ्राई करना है। उसके बाद जो मैंने यहाँ पे सब्ज़ी काट के रखा है जिसमें कि फूल गोभी है, शिमला मिर्च है, गाजर है, ये सब काट के मैंने यहाँ पे डाला है, इसे भी डाल देंगे। और साथ ही इसे भी हम एक से दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे हम पका लेंगे। सब्जी जब अच्छे से भुन जाए उसके बाद हम इसमें चावल डाल देंगे। तो चावल मैंने पहले से ही पका के रख लिया था, वो हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद इसी चावल में हम सोया सॉस डाल देंगे, विनेगर डाल देंगे, ग्रीन चिल्ली डाल देंगे और सारे चीज़ को डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि जो इसका फ्लेवर है वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। और एक से दो बार हम इसे चला देंगे। उसके बाद गैस को बंद कर देंगे। और ये मेरा पूजा घर इस तरीके का लुक है, मैंने इस तरीके से सजाया है, आप देख सकते हैं। मेरा पूजा घर आपको कैसा लग रहा है ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इस तरीके से मैंने अपना पूजा घर को सजाया है। उसके बाद मैं आपको दिखा दी हूँ कि मैंने अपने घर को किस तरीके से सजाया है। जो मैं सुबह सजा रही थी उसका मैं लुक अभी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए मेरा एंट्री गेट है, इस तरीके से मैंने सजाया है और इसका मैं पूरा लुक आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कैसा लग रहा है फ्रेंड, मुझे ज़रूर बताइएगा। सुबह से मैंने इसको सजाने में बहुत समय दिया है और ये रहा मेरा पूरे घर का लुक, मुझे ज़रूर बताइएगा कैसा लग रहा है। ये सारे festival में सबसे मेरा फेवरेट कोई festival है तो वो दिवाली है, मुझे बहुत पसंद है। इस दिन मैं पूरे घर को बहुत अच्छे से सजाती हूँ, पूरे घर में लाइटिंग में लगाती हूँ और अच्छे अच्छे खाना बनाती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और ये रही मैं और ये रहा मेरा पूरा लुक। मैं कैसी लग रही हूँ आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।
उसके बाद हम लोगों ने सब मिल के पूजा करा। सबसे पहले मैंने और मेरे हस्बैंड ने पूजा किया। आज मेरा भाई भी आया था दिल्ली से, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। कोई भी festival हो, अगर आपकी फैमिली आपके साथ हो ना तो आपको बहुत अच्छा लगता है। और मेरे देवर भी आए हुए थे, जो मैंने आपको दिखा दिया है। तो हम लोगों ने सबको ही मिलके अच्छे से पूजा किया, अच्छे से हम लोग ने खाना किया, बहुत एंजॉय किया, बहुत अच्छा लग रहा था। और उसके बाद सबको थोड़ा थोड़ा मजाक भी कर रहे थे कि मैं किस तरीके से पूजा कर रही हूँ, मुझे आरती याद नहीं है तो मैं किताब देख के गाती हूँ, बट ऐसा नहीं है, मुझे याद है। बट आज आरती मेरे हस्बैंड ही गा रहे थे, तो हम लोग उनके साथ में गा रहे थे। उसके बाद ये रहा मेरा भाई, और फिर वो लोग शर्मा भी रहे थे कि तुम मुझे कैमरा में कैद मत करो, अच्छा नहीं लगता है, शर्म आता है। तो मैं उन्हें बोल रही थी कल तुम लोग सबको यूट्यूब पे दिखोगे, तो इसीलिए सब हंस रहे थे। और ये देखिए हम लोगों ने बहुत इंजॉय किया। उसके बाद हम लोग खाना पीना खाने के बाद हम लोग सब चले गए छत पे। ये देखिए कितना अच्छा लुक आ रहा है, पूरा घर सजा हुआ है। उसके बाद हम लोगों ने खूब सारा पटाखे छोड़े। मेरे हस्बैंड बहुत सारे पटाखा लेके आए थे, तो हम लोगों ने पटाखा छोड़ा और बहुत इंजॉय किया हम लोगों ने। पटाखा छोड़ना मुझे बहुत पसंद है, लेकिन पटाखा छोड़ने में मुझे डर भी बहुत लगता है, लेकिन मैं फिर भी कोशिश करती हूँ छोड़ने का। तो ये देखिए इस तरीके से मैं पटाखा छोड़ती हूँ, लेकिन मुझे डर भी बहुत लग रहा है कि कहीं ये फट ना जाए, लेकिन फिर भी मैंने बहुत इंजॉय किया। तो आपको आज का ये वीडियो मेरा कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।